नमस्कार, सव प्रथम तो खुशी ए वात नी छे, के आपड़ा धुरण दस्ना, जे पाठे पुस्तक मा गुजराती नी आपड़ी जे पुस्तक छे, ए नवु आव्यु छे, अने एकलाज माटे आजे ए नवा पुस्तक नो पहलुज प्रक्रण, अने ए पन सदभाग्ये तमारी शमक्ष मारे रजु करवानों मने सुन्दर, मोको मलेजु जेुजराती आपड़ा आठ नव दस्नी कोईपन पुस्तक होए, अने मा लगभग पहलु प्रक्रण, एकले नर लुकाव्य नर्सी मेतानू वैश्नव जन जोईशो, नर्सी मेताना ए सरस्मजाना एमना भजनों होए, के एमने जे प्रभातिया गाया होई, ए होई, आज सुधी लोकों ना मुखे आपड़े ए गाता जोईशके छे, एमनो जे क्रश्न प्रतेनों प्रेम, अने एमने जे लुकाव्य नर्सी मेताना भजनों द्वारा व्यक्त करियो छे, ए आजे पन एटलोज स्मरणिया छे, वंदनिया छे, पुजनिया छे, अने एटलाज माटे नर्सी मेताने आजे पन आपड़े अटला वर्षो पछी पन ए जरीते सन्मान पुर्वक याद करिये छे, ए नर् ए तो इसी सिशन पंदर्मी सदीनों छे, पन आजे पन आपड़े वच्चे होई, एवो अपने लागे छे, एमना पदोद्वारा, पजनोद्वारा अने प्रभातिया द्वारा, आजे पन गांबडामा घनिवार आपने जोहे छे, के गोवाडिया जाता होई, अने गाता हो के जागने जादवा स्री क्रश्न गो वालिया तुजवीना धेनुमा कोण जाशे तो आजी पणे आपड़ा वच्चेच छे एवा स्री नर्शी में ता विशे घणी बदी आपड़ने बाबतो जानवा मड़े छे अने ए मेंतो आधी कवी तरीके खुबज जानीता छे तेओ एक उत्तम उर्मी कवी पण छे तेमने शामर्शानों विवा हार, हुंडी, मामेरू, स्राद, जेवी चरित्रात्मा कावे रचनाओ आपी छे एमना पद प्रभातिया तरीके जानीता छे, चातूरियो, हिंडोडाना पद, वसंतना पद, क्रुष्ण लिलाना पद, वगेरे तेमनी रचनाओ छे एमना पदों मा उपनिशद वानीनों भाषा बरपान जोवा मड़े छे हवे आक आवे मा एशू केवा मांगे छे, ए आपड़े एक एक पंगती द्वारा जोईए वईश्णाव जन तो तेने रे कहिए जे पीड पराई जाने रे के वईश्णाव जन तो आपड़े एने कहिए जे पीड, दूख, तकलिफ, पराई, बिजानी, जाने हापड़े जेम आगळवाद करी कि बिजानी तकलीफ ने जानवी एने समझवी औने शक्य होई एटलो एनो उपायशोदवो एने मदद करवानों प्रयत्न करवो इतले वईश्णाव जन कोने कही शकाए तो कि जे बिजानी तकलीफो ने जाने चे एने समझे चे औने दूर करवानों प्रयत्न पन करे चे पर दुखे उपकार करे तो ए मन अभिमान न आने रे पर दुखे बिजाना दुखे उपकार करे बिजाना दुखने दूर करवा माटे एन उपकार करे छे अने ते छता पौण एना मन मा क्यारे पौण अभिमान नी भावना आवती न थे अनि इतलाज माटे ए व्यक्ती बिजा व्यक्ती थी वेत उंचो मानस के वै कि कोईनू पन सारू करी ने ए तरत अज मनमा सुरक्षित जग्या ए वातने मुखी दे छे ए वातनी क्या चर्चा नथी थती अथा तो एना मनमा क्यारे वो भाव नथी आवतो के में तमारा माटे आ कार्य कर्यू अनि इतलाज माटे कैए छे के एनू मन जे छे ए क्यारे पण अभिमान एना मनमा आवतू नथी सकड लोकमा सहुने वंदे निंदा न करे के नीरे आ सकण लोक मा ए सव ने वंदन करे छे, दरेक ने नमन करे छे, काराण कि दरेक व्यक्ती मा कैंक सारा गुण छे, अनि इतलाज माटे दरेक व्यक्ती ने नमन करे छे, सव ने वंदन करे छे, अनि ए वंदन एना अंदर व्यक्ती ने अंदर रहेला सारा गुणों ने, सारा तत तो वो ने ए वंदन करेचु निन्दा न करे केनी रे केनी कोई नी पन ए निन्दा करतो नथी। क्यारे पन कोई पन व्यक्ती नी क्यारे पन निन्दा न करवी जोए कांके निन्दा करवी ए एक सज्जन व्यक्ती नी निशानी नथी। अने इतलाज माटे वहिश्णाव जन क्यारे कोई नी निंदा करतो नथी। वाच, काच, मन, निर्मण राखे जेनी वाणी, जेनु चारित्र, जेनु मन निर्मण छे, निर्मण मण रही बिलकुल स्वच, जेनु मन एकदम स्वच्च छे, जेनी वाणी पण एकदम स्वच्च छे, पवित्र छे, जेनु चारित्र पवित्र छे, एवी व्यक्ती, के जेने धन धन जननी तेनी रे, तेनी जननी ने धन्यता आनो भवे छे, तेनी माता धन्यता आनो भवे छे, जेना गरे इवं बालक छे के जे फाजकाच अने मन्थी निर्मण छे। एवी माता पन धन्य छे। समद्रष्टी ने तुरुष्णा त्यागी परस्त्री जेने मातरे। सम द्रश्टी, समान द्रश्टी राखना रा, अने त्रुष्णा त्यागी, जी कहीं एनामा लालसा छे, लोब छे, इच्छाओ छे, एनो त्याग करना रा, बहु मुट्टी बाबत छे, के एक तो धरैक प्रते सम द्रश्टी राखवे, ए, कोई पन, नाना व्यक्ती, मुटा व्यक्ती, धनवान, गरीब, अथवातो, कोई पन जातना, नात, ग्ण्याती ना, उंच, नीच ना, कोई पन भिदभाव अगर, धरीक प्रते समान द्रश्टी राखवी, अन्य एज रीते, एलोको साथे समान व्यवहार करवो, पोताना व्यवहार मापण क्याए, कोई पन जातनो, बेदभाव नो आवे, एवी व्यक्ती, अन्य एटलाज माटे, कैछे, के त्रुष्णा त्यागी, जेने पोतानी इच्छाओनो, त्रुष्णाओनो, त्याग कर्यो छे, पोतानी इच्छा, लोब, लालसानो, जे व्यक्ती त्याग करे, एने पन आपडे वैश्णाव जन कैशकी, परस्त्री जेने मातरे, पर बिजी, कोई पन बिजी स्त्री, एना माटे माता समान छे, एटलो चारित्रेवान मानस, जीहवा थकी असत्य न बोले, पोताना मुखे क्यारे पन ए असत्य बोली जिन शके, असत्य बोलवानों ए प्रहत्न पण न करे अने ए कोईपन परिस्तिती होई शके सारी परिस्तिती मातो योग्य छे पण आपणी समक्ष क्यारे कोईपन परिस्तिती आवे तो पण आपणे असत्यनों सहारों लेवो जोईए नई एकले असत्यना बोले पर धन नव जाले हाथ रे पर धन बिजाना धनने नव जाले पकडवू बिजाना धनने क्यारे पण पकड़े नई श्पर्ष्न करे अडे नई एवो व्यक्ति कारण कि जी सज्जन छे मात्र पोताना धनू परच पोतानो अबादित अधिकार समझे बिजाना धन्य आपने क्यारेपन सपर्ष पन करवो जोइए नई एवी व्यातपण अझे आपने जोइए छे मोह माया व्यापे नहीं तेने एना जीवनमा क्यारे पन कोई पन स्थान प्रते कोई वस्तु प्रते के कोई व्यक्ती प्रते क्यारे पण कोईपण जातनों मोहम्या माया जेछे ए एनेस पर्षी शक्ता न थे किटली बदी उँची वाद छे के दरेक बाबतो थी आपड़े एटला बधा शंकड़ाएला होई ये छे अन्ने ते छता एना थी पर रहवानी वाद छे के जेम आपड़े कईए जल कमल वत पाणी मा रहवा छेता कादव मा रहवा छेता पंकज कमण किटलू बदू स्पष्ट रहे छे किटलू बदू सुद्ध रहे चे एवीज वाक्त अहीं करवा मावे चे कि व्यक्ती संसार मा रहवा चता पण मोह माया थी अलिप्त रहे चे द्रड वैराग्य जेना मनमा रे जेना मनमा द्रड वैराग्य चे दरेक बाबत प्रते वैराग्य चे इज वेक्ती साचो सजन बनी शके कोई बाबतो प्रते आसक्त न थी यहने अपड़े वैरागी कई शके राम नाम शु ताडीरे लागी सकड़ तीरत तेना तनमा आरे एना माटे तो एकच छे कि बस राम नाम सवती मोटू सकड़ तीरत तेना तनमा चे परमातमा आपणे हिंदी मा पने एक सरस्म जानी केवत होई छे के मन चंगा तो कथरोट में गंगा आपणू मन शुद्ध होई, पवित्र होई, मोह माया थी व्याप्त न होई कोई पन जातना तुरुष्णाओ न होई आपणामा कोई व्यक्ति प्रते आपणामा कपट भाव न होई कोईने हेरान करू, कोईना विशे खराब बोलू आपणा गुणों जो आपणामा न होई, तो परमातमा तो आपणी न जिकावेच आने जारे आपणा जिवनमा राम नाम आवी जाए त्यारे दरेक तीरत जेचे ये आपणा पोतानाज सरीर मा आपणे एने महसूस करी सकेच के भगवानना नामने तमे साची रिते लियो, साचा दिल थी लियो तो बधाज तीरत आपणी समक्ष छे वन लोभी ने कपट रहित छे कोईपण जातनों वन लोभी, लोभ वगरनों कपट रहित कपट वगरनों जे नामा कोईपण जातनों लोभ नथी जे नामा कोईपण व्यक्ति प्रत्ते कपट नथी कामक्रोध नथी एवा नू दर्शन करता आपणा इकोतेर पेड़ी तरी जाए छे एवी वाद नर्शी मेता आपने करेच